जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, पुस्तक द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसने लिखी गई है, किसने लिखा है? चार्ल्स डार्विन ने इसका लिखा है, चार्ल्स डार्विन या सिर्फ डार्विन ऑप्शन दिया गया है। और 2019 में ये क्वेश्चन BPSC प्री में क्वेश्चन ये पूछा गया था। टेलीग्राम चैनल से जुड़ जुड़ने के लिए आप लोग को बताना चाहूँगा, एक सेकेंड का टाइम देना है। जो लोग भी पीडीएफ या नोट्स के लिए बात करते हैं बार बार कि सर पीडीएफ नोट्स दे दीजिए या फिर आपको ये सारी चीज़ें, मैंने ऑलरेडी टेलीग्राम के चैनल का मैं लिंक यहाँ पर भी प्रोवाइड कर देता हूँ। इस टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ करके प्राप्त कर सकते हैं। मैं यहाँ पर हैंग आउट पर आपको पिन कर देता हूँ, वहाँ से आप ज्वाइन कर पाएंगे। चलिए यहाँ से आप सभी लोग, जितने भी लोग अभी कनेक्टेड हो पाएंगे, सभी लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा और इस वीडियो के थ्रू आप कनेक्ट हो पाइएगा। चलिए इसको लिंक भी अभी मैं प्रोवाइड कर देता हूँ सी में, ताकि आपको प्रोवाइड हो जाए और फिर हम कंटिन्यू करेंगे। यहाँ से ये टेलीग्राम है, लगभग चार सौ चौवन से ज़्यादा लोग हैं, यानी साढ़े चार सौ से ज़्यादा लोग यहाँ पर कनेक्टेड हैं, वहाँ पर आप लाभ उठा सकते हैं। चलिए पहले क्वेश्चन को मैंने फिर से रिवाइज कर देता हूँ। द पुस्तक द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसने लिखी है? तो चार्ल्स डार्विन ने लिखा है। द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक जो डार्विन द्वारा लिखी गई पुस्तक है। चार्ल्स डार्विन जो है इंग्लैंड के जैव विकासविद थे। इनके द्वारा विकास प्रस्तुत विकासवाद को डार्विनवाद या प्राकृतिक वर्णवाद, थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन कहते हैं। जितने भी पीडीएफ नोट्स है टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप में आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से कनेक्ट होने के बाद आपको प्राप्त हो जाएगी। मानव तंत्र में इंसुलिन द्वारा चयापचय मेटाबॉलिज्म नियंत्रित करता है, कौन करता है? तो आपको वसा करता है, कार्बोहाइड्रेट करता है, प्रोटीन करता है या न्यूक्लिक अम्ल करता है या उपयुक्त में से एक से अधिक या नन ऑफ these. तो इसका सही जवाब होगा कार्बोहाइड्रेट इसका नियंत्रित करता है। मानव तंत्र में इंसुलिन जो है आपका, इंसुलिन जिसके कारण कमी के कारण शुगर होता है, यानी कि चीनी बीमारी जो आपको कहते हैं, इसका किसका चयापचय यानी मेटाबॉलिज्म को नियंत्रित करता है? तो कार्बोहाइड्रेट को करता है। इंसुलिन अग्नाशय को अंतःस्रावी होता है। यह हार्मोन एक प्रोटीन है जो कि ग्लूको जो ग्लूकोज समा समस्थान के नियमन में मुख्य भूमिका निभाता है। इंसुलिन लक्ष्य जो कोशिका में ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बनाने की प्रक्रिया को प्रेरित करता है। ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट का एक स्वरूप है। थर्ड नंबर क्वेश्चन आपके समकक्ष है, देख सकते हैं। निम्नलिखित में से एंटीबायोटिक है, एंटी एंटीबायोटिक कौन सा है? तो पेनिसिलिन है या एस्पेरिन है, पैरासीटामोल है या फिर सल्फाडाइजीन है, या उपयुक्त में से एक से अधिक। तो उपयुक्त जो आपका विकल्प में पेनिसिलिन और सल्फाडाइसिन है, एंटीबायोटिक है। एंटीबायोटिक का उपयोग बैक्टीरिया जनित रोगों के उपचार के लिए किया जाता है। अभी देख सकते हैं करंट में भी इसका समकक्ष क्वेश्चन आया गया है और एक अपडेट आया है करंट में। एंटीबायोटिक अगर आपको खरीदना है, बाय करना है, चाहे फीवर हो या कुछ भी हो, जब तक डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन या नहीं हो तब तक आप उसको नहीं ले सकते हैं। तो एंटीबायोटिक जो पाया जाता है आपको पेनिसिलिन और सल्फाडाइजीन्स एंटीबायोटिक है। एंटीबायोटिक का उपयोग बैक्टीरिया जनित रोगों के लिए, जिससे कि आपको वायरस संबंधित कोई भी रोग हो उससे संबंधित उपचार के लिए किया जाता है। उपयुक्त जो आंसर होगा एक और दो, क्योंकि इसमें आपका पेनिसिलिन भी है और सल्फाडाइजीन, दोनों मिलाकर के एक से अधिक आपका सही जवाब होगा। नेक्स्ट है फोर्थ नंबर क्वेश्चन आपके समकक्ष है, आप बताइएगा इसका सही जवाब। निम्नलिखित में से कौन सा मुख्यतः कार्बोहाइड्रेट है? गेहूं हो गया, जौ हो गया, चावल हो गया, या फिर मक्का हो गया, या उपयुक्त में से एक से अधिक। तो इसका सही जवाब होगा सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट आपको जो प्राप्त होती है चावल से प्राप्त होती है, ठीक है, चावल राइस से प्राप्त होती है। इसका व्याख्या देख सकते हैं आपको। उपयुक्त विकल्पों में चावल कार्बोहाइड्रेट का मुख्य स्रोत है। 100 ग्राम पके हुए चावल ग्राम यानी 100 ग्राम आपको चावल अगर आप पकाते हैं तो लगभग पच्चीस दशमलव पाँच ग्राम यानी एक चौथाई हिस्सा के कार्बोहाइड्रेट की मात्रा होती है। वास्तव में चावल नाइन में 90 परसेंट कैलोरी हाइड्रो कार्बोहाइड्रेट से आती है। चावल साधारणतः खाद्य पदार्थों की तुलना में अधिक विटामिन, खनिज और फाइबर प्रदान करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप बताइएगा, कीट संवर्धन क्या है? कीट संवर्धन कीटों की वृद्धि के लिए करने का विज्ञान है, या जंतुओं को अध्ययन करने का विज्ञान है, मछलियों को अध्ययन के लिए करने का विज्ञान है, या कीटों को मारने का विज्ञान है। तो कीट संवर्धन से नाम से ही पता चल रहा है, संवर्धन यानी कि वृद्धि होगा, कुछ ना कुछ इसमें इजाफा होगा। तो कीटों की वृद्धि के, कीट और वृद्धि के संबंधित करने वाला विज्ञान है। आप इसको ऐसे भी आप अगर कुछ भी जानकारी नहीं है तो आप एलिमिनेट करके या क्वेश्चन को समझ करके भी इसका सही जवाब आप प्राप्त कर सकते हैं। कीट संवर्धन जैसे कीटों के, जैसे कि केचुआ हो गया की वृद्धि का, केचुआ को कहा जाता है किसानों का मित्र भी कहा, इसका मित्र भी कहा जाता है, दोस्त, किसानों को दोस्त अगर कोई को कहते हैं तो वो केचुआ होता है। वृद्धि का विज्ञान है। केचुआ कृषकों का मित्र, जैसे कि मैंने बताया कृषकों का मित्र यानी भूमि की आंत भी कहा जाता है। केचुआ खाद और वर्मी कंपोस्ट पोषक पदार्थों से भरपूर एक उत्तम जैव उर्वरक है, एक उत्तम जैव उर्वरक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा, सिक्स नंबर क्वेश्चन है, जेनेटिक्स निम्न में किसका अध्ययन होता है? मेंडल का नियम, जैव विकास का, डीएनए संचरण का है, या अनुवांशिकता या विचलन के लिए। तो जेनेटिक्स आपका होता है अनुवांशिकता और विचलन का नियम होता है विचलन के लिए। जेनेटिक्स जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत जीवधारियों में जीनों, अनुवांशिकता और विचलन का अध्ययन किया जाता है। जिसे आप देखते होंगे कई लोग होते हैं, कई ऐसे जीन होते हैं, अगर छोटे कद के माता पिता हैं तो जनरली उनके बच्चे छोटे कद के होते हैं, या फिर अगर कोई बीमारी है, कोई अगर बीपी है, शुगर है, तो उस जेनेटिक्स के कारण ही इसको फैलता है। किसी के माता पिता को पता करने के लिए भी हम जेनेटिक्स डीएनए का उपयोग करके पता लगाते हैं कि उसमें किसका जीन है एक्चुअली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भ्रूण में, गर्भ में भ्रूण के विकास को जानने के लिए निम्नलिखित किरणों या तरंगों से किसका उपयोग किया जाता है? एक्स किरणों का या फिर सूक्ष्म तरंगे का, पराबैंगनी पराध्वनि तरंगे के लिए या पराबैंगनी किरणें के लिए। तो सही जवाब इसमें है पराबैग पराध्वनि तरंगे के लिए। गर्भ में भ्रूण के विकास को जानने के लिए अल्ट्रासाउंड तकनीक के तहत पराध्वनि तरंगों का उपयोग किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके समकक्ष है एट नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक सच्चा फल नहीं है? सच्चा फल आपको जो है सेब या फिर अंगूर, खजूर, आलू बुखारा। तो इसका सही जवाब है आपका सेब नहीं है, आलू बुखारा। बाकी सारे सच्चा फल आपको जाने जाते हैं, इसमें सारे सच्चे फल हैं। चलिए इसके बारे में जानते हैं। जब फल के निर्माण में अंडाशय ओवरी के अलावा कुछ अन्य भाग भी शामिल हो तो ऐसे फल को असत्य फल यानी फॉल्स फ्रूट कहते हैं, जैसे कि सेब, काजू, नाशपाती, ये सारे असत्य फल हैं यानी फॉल्स फ्रूट है। वैसे फल के निर्माण में अंडाशय ओवरी के अलावा कुछ अन्य भाग भी शामिल हो वैसे फल को असत्य फल कहते हैं। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देखिएगा, लौंग पौधे के निम्नलिखित में से किस भाग से प्राप्त होता है? किस भाग से प्राप्त होता है? पुष्प, पुष्प, शुष्क पुष्प कली के द्वारा ही प्राप्त होता है, शुष्क पुष्प कली के द्वारा प्राप्त होता है। लौंग जो होता है यूजीनिया कैरियोफाइलेटा नामक माध्यम कद वाले सदाबहार वृक्ष की सूखी हुई पुष्प कलिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके समकक्ष है टेन नंबर क्वेश्चन, लौंग एक मसाला पौधों के किस भाग से प्राप्त होता है? लौंग जो प्राप्त करते हैं किस भाग से प्राप्त होता है? तो ये आपके फूल की कली से प्राप्त होता है। लौंग क्लोव्स बंद कलियां या फिर पुष्प कलिका जिनका उपयोग भोज पदार्थ, दांतों के दर्द निवारण इत्यादि के लिए। जब आपका दांत में दर्द हो तो इसका कुछ मत कीजिए, आप इसका यूज करके अपने आस अपने दांतों, जिस दांत में जहाँ पर दर्द होती है वहाँ पर आप रखे रहिए और इसके जब रस जो निकलते हैं उसमें काफ़ी फ़ायदा होता है, दांतों के दर्द में भी इसमें इसका उपयोग किया जाता है। और आपके समकक्ष चलिए, और आपके समकक्ष है जैसे कि लौंग का, लौंग के पौधों का वास्तविक नाम होता है साइजीनियम एरोमेटिक। चलिए साइजियम एरोमेट एरोमेटियम जो कि कुल मिट्रिसिस यानी कि फैमिली माइट्रिसिस के अंतर्गत आता है। इसका जन्म स्थल इंडोनेशिया को माना जाता है। इसका उपयोग समस्त विश्व में किया जाता है। ये एक सदाबहार वृक्ष है जिसकी ऊंचाई 10 से पन दस से बीस मीटर तक होती है। इसकी पत्तियाँ जो बड़ी और अंडाकार ओवल होती है। नेक्स्ट है अदरक, ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होती है। अदरक तना है या जड़ जड़ नहीं है, क्योंकि अना अदरक जो है तना है, जड़ नहीं है, क्योंकि यह खाद्य पदार्थ सामग्री को संग्रहित करता है। इसमें नोड और इंटरनोड होते हैं और या फिर यह मिट्टी में क्षैतिज रूप से बढ़ता है, इसमें से क्लोरोफिल की कमी होती है। तो सही जवाब है इसमें नोड और इंटरनोड होते हैं, जिसके कारण अदरक एक तना है, ना कि जड़ में इसमें पाई जाती है। नोड्स क्या कहते हैं? नोड इंटरनोड्स उपस्थित होने होना तने का विशेष लक्षण है। चूँकि अदरक में ये संरचना पाई जाती है और ये कहा जाता है कि अदरक तना है, जड़ नहीं है। अदरक एक तना है, ना कि जड़ है। पादप कली है। पादप क्या है? पादप एक भ्रूणीय टहनी है, एक भ्रूणीय टहनी है। चलिए, वनस्पति विज्ञान में किसी अविकसित अंश प्रोरोह यानी एम्ब्रायोनिक सूट को कली या कलिका कहते हैं, या किसी एक पत्ती के एक्स कक्ष यानी एक्सिल पर या तने के अंतिम छोर पर उत्पन्न होती है। नेक्स्ट है थर्टी नंबर क्वेश्चन, पौधा जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं वो क्या कहलाते हैं? नमक युक्त पौधे में उत्पन्न होते हैं उसको कहते हैं हेलोफाइट कहते हैं, उसके हेलोफाइट कहते हैं। लवण मृदा मृदोविद होते हैं हेलोफाइट उन पादप को कहते हैं जो कि उच्च लवणायुक्त जल में पैदा होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, ईईजी इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम निम्न में से किसकी निगरानी के लिए उपयोग होता है? तो आपका ऑप्शन है हृदय, यकृत, अग्नाशय या मस्तिष्क। ईईजी आपका जो होगा मस्तिष्क के लिए उपयोग किया जाता है। ईईजी मस्तिष्क की विद्युतीय गतिविधि को मापने का मापने वाला यंत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके समकक्ष फिफ्टीन नंबर, मांसपेशियों में दर्द के उपचार में उपयोग किया जाने वाला विकिरण कौन सा है? कौन सा रेडिएशन का उपयोग करते हैं? इंफ्रारेड के लिए या माइक्रोवेव के लिए, यूवी के लिए या एक्सरे के लिए? अल्ट्रावायलेट रे जिसको यूवी का फुल फॉर्म है। तो इसका सही जवाब होगा इंफ्रारेड का उपयोग करते हैं। मांसपेशियों यानी कि जो आपके मांस है, जहाँ पर आपका फैट है, हड्डियों के पास जो आपके मांस होते हैं, मांसपेशियों में जो दर्द के उपचार के लिए उपयोग किया जाने वाला विकिरण है रेडिएशन, उसको कहते हैं इंफ्रारेड कहते हैं। इंफ्रारेड जो होता है विकिरण, इंफ्रारेड रेडिएशन आईआर को या अवरक्त की विकिरण इसको कहते हैं। अवरक्त विकिरण का उपयोग मांसपेशियों में दर्द को उपचार के लिए किया जाता है। इंफ्रारेड लैंप विद्युत उपकरण है जिसमें इंफ्रारेड विकिरण की उत्सर्जित की जाती है। नेक्स्ट है सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन आपके साथ बताइएगा इसका सही जवाब। जीवों में अत्यधिक विविधता का कारण है, जीवों में अत्यधिक विविधता का कारण है उत्परिवर्तन। वैज्ञानिक का वह सबूत जिसके प्राकृतिक वाद के सिद्धांत को आधुनिक रूप दिया, उसे नव डार्विनवाद कहते हैं। आधुनिक वो नव डार्विनवादों के अनुसार जीनों में साधारण परिवर्तन के उपरांत नए जीव बनते हैं और जिनसे इनसे उसमें विभिन्नताएं बढ़ जाती है। इन परिवर्तनों को उत्परिवर्तन कहते हैं। ये परिवर्तन स्पष्टतः वंशागत होते हैं और पीढ़ियों में, में बढ़न द्वारा नई प्रजातियों में उत्पत्ति होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके समकक्ष सेवेंटीन नंबर क्वेश्चन, बहुत ही आसान सा और ये बहुत बार रिपीट होती है डिफरेंट डिफरेंट एग्जामिनेशन में। मेंडल के अनु, I hope clear दिख रहा होगा, चलिए अब दिख रहा होगा। मेंडल के अनु अनुवांशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है? काय जनन पर या अलैंगिक जनन पर या लैंगिक जनन पर या उपयुक्त में से सभी। इसका सही जवाब आपका होगा लैंगिक जनन पर होगा आपका, इसका इसका लैंगिक जनन पर होगा, ठीक है, लैंगिक जनन पर किया जाएगा। मेंडल के अनुवांशिकता सिद्धांत का लैंगिक जनन पर आधारित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए की खोज किसने की थी? डीएनए की खोज आपका आ, की डीएनए की खोज जैसे ऑप्शन में आपका दिया हुआ है James Watson and Francis Crick, Mendel, Gregor, Gregor Mendel है या फिर जोहानन से है या फिर हरगोविंद खुराना है। इसका सही जवाब इसमें जो दिया गया है, यह एक गलत धारणा है कि डॉक्टर जेम्स वाटसन और डॉक्टर फ्रांसिस क्रिक और एच एम एक विंसेंट फ्रैंकलिन नामक वैज्ञानिक ने डीएनए की खोज की थी। वस्तुतः इस इन वैज्ञानिकों ने एक्सरे विश्लेषण द्वारा 1955 में, वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में डीएनए का कुंडलीकरण विन्यास प्रस्तुत किया था। वास्तव में डीएनए की पहचान सर्वप्रथम अठारह सौ उनहत्तर में स्विच, स्विस के रसायन शास्त्री फ्रेडरिक मिसर, मिस्चर ने की थी। फ्रेडरिक ने इसे न्यूक्लिन कहा था। इसने फ्रेडरिक ने पहले इसे क्या कहा था? न्यूक्लिन के नाम से इसको जानते थे, ठीक है, न्यूक्लिन के नाम से जानते थे। तो इसका सही जवाब होगा नन ऑफ these, क्योंकि इसमें फ्रेडरिक का आंसर नहीं दिया गया था। तो आप रखिएगा फ्रेडरिक जो स्विस के रसायन शास्त्री थे, रसायन केमिस्ट्री थे, उसको ही जाता है डीएनए की खोज के लिए, ठीक है। कई लोग इसमें मिसकॉन्सेप्ट होता है और ये आपका घटना चक्र का पूर्वावलोकन का ये बुक का दिया गया है सारा चीज़ तथ्य, इसको आप मान सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइनटीन नंबर क्वेश्चन आपके समकक्ष है। जीव कोशिकाओं में आनुवांशिक लक्षणों के नियंत्रण में निम्नलिखित में से कौन सा उत्तरदायी होता है? एंजाइम होता है, हार्मोन होता है, आरएनए होता है, डीएनए होता है। तो इसका सही जवाब होगा डीएनए। जीव कोशिकाओं में आनुवांशिक लक्षणों के नियंत्रण में डीएनए उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट है नाइन ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होती है, कहाँ पर होती है? तो ग्लाइकोजन के रूप में जमा होती है। यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा जो जमा होती है, फैट के रूप में जो जमा होती है वो ग्लाइकोजन के रूप में होती है, जो मोटा जो लोग होते हैं। नेक्स्ट है आपका शरीर की कोशिकाओं को कार्य के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। यह ऊर्जा शुगर, वसा, प्रोटीन की रासायनिक क्रियाओं से क्रियाओं से प्राप्त होती है। शुगर शरीर में ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाती है और जो एक सरल शर्करा है। यह अवशोषित होकर के रक्त से विभिन्न अंगों ऊतकों में पहुंच जाती है। और यकृत मांसपेशियों में मुख्यतः ग्लूकोज ऊर्जा ग्लाइकोजन के रूप में जमा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके समकक्ष है ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन, मानव शरीर में होता है लगभग कितना परसेंट पानी होता है, ये बताने के लिए आपका क्वेश्चन है। तो आप लोगों को पता है सिक्सटी फाइव परसेंट से लेकर के लगभग सेवेंटी परसेंट तक हमारे शरीर में पानी की मात्रा पाई जाती है, पानी पाई जाती है। तो इसका सही जवाब होगा ए ऑप्शन। देख सकते हैं दो हज़ार अठारह में पीटी में ये क्वेश्चन पूछा गया था। इसका सही जवाब होगा ए ऑप्शन। हमारे शरीर का लगभग अधिकतम भाग जल से बना है। मानव शरीर में जल की मात्रा लगभग दो तिहाई यानी सिक्सटी सिक्स परसेंट से सेवेंटी परसेंट के आसपास, सेवेंटी परसेंट लगभग तक पाई जाती है। विटामिन जो रक्त के थक्के बनाने में प्रभावी होते हैं, रक्त के थक्के आपका विटामिन डी के कारण होता है, इसके कारण आपका रतौंधी होता है, इसमें बेरी बेरी रोग होता है, इसके विटामिन डी के कारण रिकेटस होता है। चलिए मैंने आपको एक्स्ट्रा बता दिया। देख सकते हैं विटामिन के की कमी से शरीर में खून उनका थक्का यानी ब्लड क्लोटिंग धीरे बनने की बीमारी होती है। यानी अगर आपको चोट लग गया है किसी कारण आपको ब्लड निकलना शुरू हो गया तो ब्लड आपका चलता रह जाएगा, ब्लड आपका रुकेगा ही नहीं, तो वो एक तरह की एक बीमारी है। इस विटामिन को रुधिर स्राव रोधी यानी कि एंटी थर्मो हेलिक कहते हैं। इसकी कमी वाले व्यक्तियों को ऑपरेशन आसानी से नहीं किया जा सकता है। कोई मान लीजिए कुछ इफेक्ट पड़ गया, कोई डिफेक्ट हो गया या ऑपरेशन या एक्सीडेंट हो गया, तो उसमें ऑपरेशन नहीं करने के लिए सलाह देते हैं डॉक्टर, क्योंकि अधिक रुधिर यानी कि अधिक रुधिर का मतलब होता है ब्लड, अधिक ब्लड निकलने के कारण बह जाने का डर बना रहता है। इसमें कहीं भी एक छोटा सा चोट भी लग गया तो ब्लड बहुत ज़्यादा निकलता है इससे विटामिन के की कमी के वाले जितने भी व्यक्तियों को। चलिए नेक्स्ट है ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा विटामिन प्रति स्कंद विषयों के प्रति विष प्रतिकारक के रूप में प्रयोग किया जाता है? इसका उपयोग इसमें किया जाता है, विटामिन के के लिए किया जाता है। प्रतिस्कंदन विषयों के प्रति विष यानी प्रतिकारक एंटीडोट के रूप में विटामिन के का प्रयोग किया जाता है। इस विटामिन को रुधिर स्राव रोधी यानी कि पदार्थ कहते हैं, एंटी थर्मो एंटी हेमोगेलिक फैक्टर भी के रूप में कहते हैं। इसकी कमी वाले व्यक्ति को ऑपरेशन आसानी से नहीं किया जा सकता है क्योंकि रुधिर अधिक बह जाने का डर बना रहता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस विटामिन को अर्गोकैल्सीफेरोल कहते हैं? अर्गोकैल्सीफेरोल आपको डी टू को कहते हैं, विटामिन डी टू को कहते हैं। नेक्स्ट है, देख सकते हैं विटामिन डी टू को अर्गी अर्गोकैल्सीफेरोल कहते हैं, जबकि विटामिन डी थ्री को, और आपको ये बताना चाहूँगा इसमें आपको सबसे ज़्यादा जो विटामिन जो कहते हैं कैल्शियम कहाँ से प्राप्त होती है, तो ये खाने पीने वाले जितने भी हम हरे सब्जी खाते हैं यहाँ से आपको विटामिन डी प्राप्त होता है। लगभग ट्वेंटी परसेंट हमारे बॉडी में डी टू रहते हैं और अस्सी परसेंट जो होता है डी थ्री, जिसका नाम है विटामिन कोलियो कोली कैल्सीफेरोल, कैल्सीफेरोल तो कॉमन पॉइंट है, कॉमन बात है। अर्गो याद रखिएगा, ए जी इंग्लिश वाले या जितने भी हैं अर्गो, और इसमें रहता है कोली, कोली कैल्सीफेरोल, तो दोनों का कैल्सीफेरोल तो कॉमन वर्ड है आपका, वो याद रखना ही रखना है। लेकिन अर्गो डी टू वालों में अस्सी ट्वेंटी परसेंट रहता है, जो कि हरे सब्जी या खाने पदार्थ से प्राप्त होते हैं। और डी थ्री में जो होता है ये आपको अस्सी परसेंट जो आपको विटामिन जो प्राप्त होता है। और ये विटामिन क्यों मिलता है? ताकि आपको फास्फोरस और कैल्शियम जो आपको है, जो शरीर में जहाँ पर ज़रूरत होती है उसको भेजने का कार्य करता है ये डी थ्री डी टू। और अस्सी परसेंट ये जो प्राप्त होता है आपको सनलाइट से प्राप्त होता है, सूरज की रोशनी से, सूर्य भगवान से आपको सूर्य की रोशनी से प्राप्त होता है। Vitamin B two D two जो होता है, डी का वह प्रकार का जो मुख्यतः जो भोजन आहार और अनु, अनुपूरक के रूप में मनुष्यों को प्राप्त होता है। जैसे कि मैंने बताया आपको ट्वेंटी परसेंट लगभग भोजन के आहार से ये विटामिन प्राप्त होता है। मुख्य रूप से भोजन में यह मक्खन, मशरूम, दूध, पनीर, मांस, अंडे, अंडों की जर्दी, मछली के तेल आदि से मिलता है। इसकी कमी से बच्चों में सूखा रोग या रिकेटस इसको कहते हैं, रिकेटस हो जाता है डी टू की कमी से। डी थ्री मैंने बताया ये सनलाइट से प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित होता है। कहाँ पर भंडारित होता है? यकृत में होता है, लीवर में जिसको कहते हैं, या त्वचा में होता है, फुसफुस में होता है, या फिर वृक्क में होता है। तो फुसफुस धमनी इसको कहते हैं, आप लोगों ने पढ़ा होगा, मैंने बायोलॉजी जब एन सी ई आर टी पढ़ा है उसमें बताया था। यकृत यानी लीवर में ही विटामिन ए सन भंडारित होता है। जो आप विटामिन हम खाते हैं, गाजर हो गया या फिर साग हो गया, ये इससे विटामिन ए प्राप्त होता है सबसे ज़्यादा, और ये यकृत लीवर में संचित भंडारित होता है। मानव शरीर में विटामिन यकृत में विटामिन ए को काफ़ी मात्रा में संचित करता रहती है। विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनोल है। क्या है इसका रासायनिक नाम? रेटिनोल है। इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ ताकि आप याद करके रखिएगा। चलिए, जिसकी कमी से शरीर में क्या कौन से होते हैं, रतौंधी यानी कि आंख की बीमारी शुरू हो जाती है। इस विटामिन को संक्रामक संक्रमण रोधी विटामिन भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? संक्रमण रोधी भी विटामिन कहते हैं, जिसका प्रमुख स्रोत जो होता है कहाँ से प्राप्त होता है? दूध, मक्खन, अंडा, मछली का तेल, गाजर आदि से प्राप्त की जाती है। इसका अगर ये लोग जो सेवन करते हैं तो इन लोगों को विटामिन ए की कमी नहीं होगी। विटामिन ए की कमी नहीं होगी तो रतौंधी नामक बीमारी, इस तरह से कोई भी बीमारी आपको होगा नहीं। इसका जो रासायनिक नाम है जरूरी याद रखिएगा, कई बार क्वेश्चन पूछ ली जाती है। ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो ये जरूर ध्यान दीजिएगा, सही नहीं पूछा गया है। तो और इसमें देखते हैं, जैसे कि रेटिनोल आपका जीरो जीरो फाइव जीरो फ्लैथिक होता है, ये सही है। टोकोफेरोल ये बेरी बेरी के नहीं है, टोकोफेरोल आपका आता है किसी और का बताऊंगा। साइनोकोबालामिन रक्त अल्पता के कारण होता है। अर्गो कैल्सीफेरोल रिकेटस, अर्गो कैल्सीफेरोल ये आपका डी टू आता है, इसमें मैंने अभी बताया आपको ये डी टू की कमी से होता है। और डी टू क्या क्या चीज़ से कमी होता है तो मैंने अभी बताया, ये मशरूम, अंडे, पनीर, ये सारे खान वाले पदार्थों से प्राप्त होते हैं।
अर्गो एक आता है, एक अग्रो, ये एग्रो है, नेक्स्ट है कोली, ये डी थ्री वाला सनलाइट से प्राप्त होते हैं। तो टोकोफेरल जो आता है, टोकोफेरल जो आता है मैं आपको बता देता हूँ, ये आपका गलत है। टोकोफेरल बेरी बेरी आपको नहीं आता है इसमें से। रेटिनोल जो होता है विटामिन ए की कमी से जीरो प्लेथिक रोग होता है। और साइनोकोबालामिन जो होता है बी ट्वेल्व की कमी से रक्त अल्पता होती है, रक्त की कमी होती है। विटामिन डी जो होता है कोली ई कैल्सिफेरोल डी थ्री और अर्गो कैल्सिफेरोल डी टू की कमी से बच्चों में रिकेटस नामक बीमारी होती है। बेरी बेरी जो होता है बी वन अर्थात थायमीन की कमी से होता है, ना कि टोकोफेरोल। टोकोफेरोल जो होता है विटामिन ई के लिए उपयोग किया जाता है, टोकोफेरोल विटामिन ई के लिए उपयोग किया जाता है, ठीक है। और इसमें जनन क्षमता कम जाती है, विटामिन ए ई की कमी के कारण जनन क्षमता में कमी होती है, प्रजनन क्षमता में कमी आती है, ठीक है। टोकोफेरोल ई इसी का रासायनिक नाम है टोकोफेरोल। इसमें बेरी बेरी जो आता है आपका थायमीन के लिए कमी कारण होता है, इसको थायमीन कहते हैं, ठीक है, थायमीन, थायमीन इसको लिख लीजिएगा अच्छे से, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस युग में सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें से देख सकते हैं बी, बी वन आपका संतरा के लिए नहीं, ये आपका विटामिन सी के लिए होता है। डी आपका यकृत तेल के लिए भी, ये आपका कोड के लिए यूज होता है। विटामिन ई गेहूं अंकुरित तेल से प्राप्त होता है। के आपका अल्फा कोन से होता है। तो इसका सही जवाब आपको देख सकते हैं यहाँ पर है। सूर्य का प्रकाश यानी कोड यकृत तेल जो विटामिन डी के प्रमुख स्रोत है। गेहूं अंकुर तेल जो होता है wheat germ oil vitamin E का प्रमुख स्रोत है, जबकि अल्फा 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 के विटामिन के के प्रचुर मात्रा में मिलता है। यद्यपि संतरा जो है विटामिन सी की कमी प्रमुख स्रोत है, इसमें से बी वन जो है बहुत कम मात्रा में पाया जाता है। अतः अवशिष्ट उत्तर जो होगा एक से अधिक आपका ई ऑप्शन सही माना जाएगा। जिस विटामिन में कोबाल्ट होता है बी ट्वेल्व में होता है, ठीक है, बी ट्वेल्व याद कर लीजिएगा, कोबाल्ट पाया जाता है। जिस विटामिन में कोबाल्ट होता है वो है बी ट्वेल्व, ठीक है, दो हज़ार आठ में पूछा गया है। कोबाल्ट एक खनिज लवण है जो कि विटामिन बी ट्वेल्व का साइनोकोबालिन कोबालमीन का प्रमुख महत्वपूर्ण घटक है। विटामिन बी ट्वेल्व वृद्धि यानी ग्रोथ के लिए आवश्यक होता है, बच्चों के ग्रोथ के लिए। इसकी कमी से तंत्रिका तंत्र जो होता है नर्वस सिस्टम की यांत्रिकी यानी फिजियोलॉजी की भी गड़बड़ हो जाती है। और बी ट्वेल्व की महत्वपूर्ण स्रोत मांस, मछली, यकृत, दूध, पनीर इत्यादि है। आंत के जीवाणु बैक्टीरिया भी इसका संश्लेषण करते हैं। स्वस्थ, एक स्वस्थ वयस्क मनुष्य में रक्त का कुल कितना भाग, कितना परिमाप होता है? तो रक्त जो आपको पाया जाता है आपका लगभग पाँच से छः लीटर इसमें पाई जाती है। स्वस्थ वयस्क मनुष्य यानी स्वस्थ वयस्क मनुष्य है जिसमें पाँच से छः लीटर पाए जाते हैं। हालांकि फीमेल में एक दो लीटर इसमें कम होता है। रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है। यह रक्त वाहिनियों के अंदर विभिन्न अंगों में नियमित रूप से गतिशील रहता है। मनुष्य के शरीर में रक्त शरीर, रक्त की मात्रा शरीर के भाग का लगभग सात से आठ परसेंट है। मान लीजिए आपका वजन सौ के जी, मैं एग्जांपल के तौर पर ले रहा हूँ, तो सात से आठ लीटर आपका परसेंटेज इसका निकालेंगे तो सात से आठ लीटर आपके में ब्लड देखा जाएगा। अगर कोई वयस्क मनुष्य पचास के जी का है तो उससे आप निकाल लीजिएगा साढ़े तीन से लेकर के चार लीटर के आसपास उनमें खूनों की संख्या होगी, खून की मात्रा होगी। सात से आठ होती है परसेंट होती है। अतः एक मान लीजिए यहाँ पर एग्जांपल भी दिया हुआ, अतः एक सत्तर किलोग्राम भार वाले एक व्यस्त स्वस्थ व्यक्ति मनुष्य के शरीर में लगभग पाँच से छः लीटर रक्त होता है, जो संपूर्ण शरीर के लगभग एक बटा तेरहवां भाग होता है। किसमें कई बार क्वेश्चन आ भी जाता है, तो एक बटे तेरहवां हिस्सा रहता है, ठीक है। छः से सात परसेंट भी वही होता है, बारहवां तेरहवां हिस्सा रहता है, ठीक है। आधान यानी कि ट्रांसफ्यूजन, नेक्स्ट क्वेश्चन है। ट्रांसफ्यूजन में रक्त ना केवल रक्त के रूप के प्रकार में है बल्कि एक खाली जगह संगत भी होना चाहिए। ये किसके होता है? ये आर एच कारक के प्रकार होता है। रक्त आधान जो होता है ब्लड ट्रांसफ्यूजन में रक्त के प्रकार का आर एच कारक का भी संगत होना आवश्यक है। आर एच कारक की खोज जो किया था लैंडस्टीनर ने और वीनर ने किया था, ने रिसस बंदर के रक्त में की थे। तो किस पर किया था? आर एच फैक्टर जो निकाला जाता है आपको बंदर पर किया गया था, उसके खून से निकाला गया था। किसने किया था? तो लैंडस्टीनर और वीनर, वीनर वानर याद रखिएगा, लैंडस्टीनर और वीनर से कनेक्ट किया था। नेक्स्ट है थर्टी वन नंबर क्वेश्चन, आप बताने की कोशिश कीजिएगा। निम्न में से किस में से रक्त दाब का मापन यंत्र कौन सा है? तो किसके द्वारा से हम मापेंगे रक्त में ब्लड प्रेशर का क्या है, प्रेशर क्या है उसमें? तो स्फेरोमीटर या अनेमोमीटर, स्फिग्नोमीटर या आमीटर से। तो ये तो आमीटर से तो हम विद्युत विभवांतर या मापते हैं, स्पेरोमीटर्स भी नहीं है, आमीटर्स भी नहीं है, अनेमोमीटर नहीं होगा। स्फिग्नोमीटर से हम रक्त में यानी कि खून में दाब का मापक यंत्र मानते हैं। मनुष्य का औसत जो रक्तचाप होता है मैक्सिमम 120 होगा और मिनिमम रहता है 80। अगर इससे कम जाता है तो उसको लो ब्लड प्रेशर कहते हैं, और जिसका 120 से चला जाता है ज़्यादा 130, 135, 140, 150, 180 तो ज़्यादा जाएगा तो उसको हाई ब्लड प्रेशर कहते हैं, और ज़्यादा होने पर ये दिक्कत भी होती है। धमनियों में रक्त दाब जो को की दो अवस्थाएं होती है, पहले को प्रकुंचन दाब यानी सिस्टोलिक प्रेशर कहते हैं और दूसरे को प्रसरा प्रसारण यानी डायस्टोलिक प्रेशर कहते हैं। सामान्य तौर पर प्रकुंचन दाब जो होता है 120 मिलीलीटर का होता है, एच जी जो है आपका रहेगा पारा, और प्रसारण दाब जो होता है यानी निम्न दाब जिसको कहते हैं मैक्सिमम इतना रहेगा, प्रकुंचन दाब उसको कहते हैं मैक्सिमम, मिनिमम वाले को कहते हैं 80 मिलीलीटर एच जी होता है। रक्त दाब को डॉक्टर स्फिग्नोमीटर मैनोमीटर यंत्र द्वारा मापा जाता है। आपने देखा भी होगा कहीं जगह अपने पिक्चर में या फिर मूवीज में कहीं भी देखा होगा, अगर आपके पास ये सारी चीज़ें नहीं है तो ये स्पेग्नोमीटर जिसके पंपिंग के द्वारा इसे हवा दे करके इसको किया जाता है। हालांकि अब इलेक्ट्रॉनिक्स डिजिटल भी आ चुका है, इसका यूज होता है, स्पेग्नोमीटर इसको कहते हैं। ब्रिक यानी नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिक से प्रति मिनट औसत रक्त प्रवाह होता है तो कितना होता है? लगभग 1200 सीसी इसमें रक्त प्रवाह होता है, 1200 सीसी इसमें रक्त प्रवाह होती है। नेक्स्ट है, वृक्क मानव शरीर के एक महत्वपूर्ण अंग है। इसका मुख्य कार्य रक्त की शुद्धि के लिए साथ शरीर से विषाक्त पदार्थों को मूत्र के माध्यम से बाहर निकालना होता है। मानव वृक्क प्रतिदिन लगभग 1500 लीटर रक्त की शुद्धि करता है और लगभग डेढ़ लीटर मूत्र में तब्दील करता है। और वृक्क से प्रति मिनट यानी पर मिनट आपका 1200 सीसी यानी क्यूबिक सेंटीमीटर जिसको कहते हैं रक्त प्रवाहित होता है प्रति मिनट। एक घंटे में सोचिए कितना होगा, तो इससे लगभग मल्टीप्लाई कर दिया छः से तो आपके एक घंटे में हो जाएगा। टोटल 24 घंटे में 1500 लीटर रक्त शुद्धि करता है। इंसुलिन क्या होता है, ये क्वेश्चन 33 नंबर क्वेश्चन है। वसा अभी मैंने ये क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन है। तो इंसुलिन एक तरह का इंसुलिन कार्बोहाइड्रेट का प्रकार है, लेकिन ये देखिए इंसुलिन पेनक्रियाज अर्थात अग्नाशय के अंतः स्रावित भाग लैंगरहैंस की प्रतिकृति की बीटा कोशिका के स्रावित होने वाला एक जंतु हार्मोन है। रासायनिक संरचना की दृष्टि से यह एक सूक्ष्म पेप्टाइड यानी प्रोटीन है जिसकी संरचना इक्यावन अमीनो अम्लों से होती है। यह शरीर में ग्लूकोज के उपापचय को नियंत्रित करता है। ठीक है, इसमें नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक कौन सा हार्मोन है? तो आपका जो है आरएनए इन या इंसुलिन, एस्कॉर्बिक एसिड, ये तो आपका विटामिन है। तो सही जवाब होगा इंसुलिन जो है एक हार्मोन है। ठीक है, इंसुलिन एक हार्मोन है। नेक्स्ट है, महिला सेक्स हार्मोन क्या है? एस्ट्रोजन है, एंड्रोजन है, या फिर आपके ऑप्शन इस तरह दे सकते हैं, या आपके आपका इंसुलिन है। इंसुलिन तो आपको मैंने हार्मोन बताया अभी। ऑक्सीटोसिन है, तो इस पर सही जवाब आएगा एंटीजन है, एंटोजन यानी ए ऑप्शन। एंट्रोजन एक हार्मोन है जिसका उत्पाद स्त्रियों में अंडाशय की ग्राफियन पुटिका के टीका थीका इंटरना की कोशिका द्वारा यौवना प्रारंभ से लेकर के रजोवृत्ति की आयु, रजोवृत्ति की आयु होता है यानी कि जब उसमें बढ़ना बंद हो जाता है, जिसमें यौवना स्टार्ट होता है तेरह चौदह साल से लड़कियों का स्टार्ट होता है, और लगभग जो संख्या है लगभग पैंतालीस से बावन वर्ष तक, डिपेंड करता है खान पान और रहन सहन पर कि बावन साल या पचास साल तक होता है। प्रमुख एस्ट्रोजन एस्ट्रियोल होता है जिसे नारी विकास हार्मोन कहते हैं, क्योंकि यह मादा के द्वितीयक लैंगिक लक्षणों के यानी सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स, जिसमें लड़कियों में स्तनों, दूध ग्रंथि का, गर्भाशय और योनि इत्यादि का समुचित विकास शामिल होता है, के विकास में सहायक होता है। तो आपका क्वेश्चन समझ गए होंगे और इसका आंसर होगा जो महिलाओं के सेक्स हार्मोन होता है एंड्रोजन के रूप में।
एस्ट्रोजन, और ये एंड्रोजन होता है पुरुषों के लिए उपयोग किया जाता है, पुरुषों के लिए उपयोग किया जाता है। ये सेक्स हार्मोन आपको बस मेल के लिए यूज होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, आपके समकक्ष है थर्टी सिक्स नंबर। निम्न में से कौन सा हार्मोन स्तन ग्रंथियों से दूध का, दूध का स्राव होने से भूमिका निभा करता है? जब आपके बच्चे जब निकलते हैं, यानी बच्चे जब पैदा होने के टाइम दूध का स्रावन होना अपने आप शुरू हो जाता है। कई बार आपने देखा होगा गाय को यानी काऊ के भी जब उस समय बच्चे स्रावित होने के समय, यानी बच्चे जब निकलने का होता है, नौ महीने जब पूरा हो जाता है, उससे पाँच दस दिन पहले से ही दूध टपकना बंद शुरू हो जाता है। ये किसके कारण होता है? ऑक्सीटोसिन के कारण होता है। किसके कारण होता है? ऑक्सीटोसिन के कारण होता है। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन हार्मोन जो है स्तन ग्रंथियों से दूध का स्रावण होने में भूमिका निभाता है? तो ऑक्सीटोसिन आपको याद रखिएगा, ऑक्सीटोसिन याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है ऑक्सीटोसिन, इसका बता देता हूँ। ऑक्सीटोसिन जो होता है दो लक्ष्य ऊतक यानी टारगेट टिश्यू होते हैं, स्त्रियों के गर्भाशय और उनके इनके स्तन है। शिशु जन्म के बाद यह हार्मोन गर्भाशय को सामान्य अवस्था में लाने और शिशु द्वारा दूध दूधपान यानी लोग लैक्टेशन जिसको कहते हैं के समय स्तनों की पेशियों को सिकोड़ करके दूध उत्तेजन को बढ़ाने का काम करता है। दूध पालक दूध पालक अपनी गाय भैंसों से अधिक दूध उत्पादन प्राप्त करने के लिए कृत्रिम ऑक्सीटोसिन के इंजेक्शन भी लगाते हैं, जिसे पिटोसिन यानी पिटोसिन कहते हैं। कई लोग आपने देखा होगा जब आप गाय का दूध पटना में या कहीं जगह देखते होंगे गाय साथ में लेके जाते हैं, जो कि ये करना नहीं चाहिए, साथ में ले जाते हैं, वहाँ इंजेक्शन दे करके उससे निकाला जाता है दूध को ज़्यादा, ताकि वो दूध दे सके। अगर पाँच लीटर दूध देती है इंजेक्शन से सात आठ लीटर यानी एक दो लीटर उसमें ज़्यादा निकलती है। तो कौन सा करते हैं? ऑक्सीटोसिन इसमें लगता है, और इसका जो इंजेक्शन लगता है पिटोसिन का नामक इंजेक्शन लगता है। थर्टी सेवन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस हार्मोन में आयोडीन मिली होती है? आयोडीन टेस्टोस्टेरोन होता है या एड्रेनलिन होता है, थायरोक्सिन होता है, इंसुलिन होता है। तो आयोडीन जो मिलीन होती मिली होती है आपको हार्मोन में, वो होता है थायरोक्सिन में, ठीक है, थायरोक्सिन में आपका मिली होती है, ठीक है। नेक्स्ट देख सकते हैं, थायरोक्सिन जो हार्मोन में आयोडीन मिली होती है, थायरोक्सिन का स्राव थायराइड ग्रंथि द्वारा होता है। थायराइड ग्रंथि से थायरोक्सिन हार्मोन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंतःस्रावी हार्मोन यानी टीएसएच यानी थायराइड स्टिमुलेटेड हार्मोन यानी थायरोट्रोपिन है, जिसका स्राव जो स्रावण होता है ग्रह अग्र पिट्यूटरी को थायराइड कोशिका में होता है। शरीर में आयोडीन की कमी से घेंघा गोइटर नामक रोग होता है।
शरीर में अगर आयोडीन यानी नमक खत्म हो जाएगा, कमी हो जाएगा तो घेंघा नमक रोग होता है, इसको भी याद रखिएगा। कौन सा रोग होता है? तो घेंघा गोइटर होता है। नेक्स्ट है थर्टी एट नंबर क्वेश्चन, पीयूष यानी पिट्यूटरी ग्रंथि स्थित होती है कहाँ पर? आंत में, लीवर में, या फिर आपके ऑप्शन है किडनी में, मस्तिष्क में। ये पिट्यूटरी ग्रंथि आपका जो है छोटी सी ग्रंथि एक रहता है आपके मस्तिष्क में पाई जाती है, और यहाँ पर पाने के बाद ये up and down up and down एक पिस्टन की तरह जो आपने देखा होगा किसी बाइक या आपने, तो वहाँ पे पिस्टन की तरह अप एंड डाउन करते रहता है, छोटा सा, ये मस्तिष्क में पाई जाती है। पिट्यूटरी पीयूष जो होता है ग्रंथि मस्तिष्क में हाइपोथैलेमस के नीचे स्थित एक छोटी सी एक छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि है, जैसा कि मैंने आपको बताया। चलिए, प्रकाश संश्लेषण होता है, क्या होता है? क्लोरोप्लास्ट में होता है, ये क्लोरोप्लास्ट में पाया जाता है प्रकाश संश्लेषण। क्लोरोप्लास्ट नामक कोशिकांक में जैव रासायनिक प्रक्रिया प्रकाश संश्लेषण संपन्न होती है। क्लोरोप्लास्ट में हरे रंग का वर्णक क्लोरोफिल पर्णहरित पाया जाता है। प्रकाश संश्लेषण का उपोत्पाद क्या है? उपोत्पाद है आपका ऑक्सीजन से होता है। प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस वो प्रक्रिया है जिसमें पौधे के हरे भाग सूर्य से प्रकाश ऊर्जा को ग्रहण कर वायु से ली गई कार्बन डाइऑक्साइड और मृदा से संशोषित जल एच टू ओ द्वारा हाइड्रो कार्बोहाइड्रेट्स का निर्माण करते हैं और ऑक्सीजन को अप्रधान रचना एवं उधर बाई प्रोडक्ट्स के रूप में बाहर निकालते हैं। प्रकाश संश्लेषण की संपूर्ण क्रिया को निम्नलिखित अभिक्रिया द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, जिसे आप देख सकते हैं कार्बन डाइऑक्साइड छः बाल्टी लेते हैं तो अब बारह बाल्टी पानी के साथ प्रकाश पर्णहरित यानी कि क्लोरोफिल की उपस्थिति में करते हैं तो ग्लूकोज का फॉर्मेशन होता है C six H twelve O six और प्लस छः बाल्टी पानी प्लस ऑक्सीजन निकल जाता है। तो यही क्वेश्चन था आपका, प्रकाश संश्लेषण का किसका उत्पादन होता है, बाई प्रोडक्ट किसका निकलता है, ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट निकलता है। सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है, कब बदलती है? तो इसमें क्लोरोप्लास्ट में बदलती है। यही सेम चीज़ है यहाँ पर, प्रकाश पर्णहरित क्लोरोप्लास्ट में बदलती है। क्लोरोप्लास्ट जो होता है सौर ऊर्जा, ये आपके class six seven eight nine N C E R T में मैंने बताया है, उसको आप देख सकते हैं। NCERT का प्लेलिस्ट बना हुआ है, उसको भी आप स्व अध्ययन कर सकते हैं, किसी भी एग्जामिनेशन में काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। कोई भी गवर्नमेंट एग्जामिनेशन जाते हैं, NCERT आपका रामबाण सिद्ध हो, सिद्ध होगा। अगर आपका इसका नोट्स, हैंड रिटन नोट्स या फिर कंप्यूटर नोट्स चाहिए सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक हर एक सब्जेक्ट का, चाहे आपका फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो या हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो या इकोनॉमिक्स हो, सभी सब्जेक्ट का इवन ईवीएस के साथ, इन्वायरमेंट साइंस साइंस के साथ जो क्लास थ्री से लेकर के फिफ्थ क्लास में ईवीएस दिया गया है, उसके साथ आपका नोट्स मिल जाएगा सिर्फ और सिर्फ वन डबल नाइन में, जो कि आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। सिर्फ उसको नोट्स को पढ़िए, दो सौ तेईस, दो सौ चौबीस पेजेस का कंप्रेस किया हुआ सारा नोट्स मिल जाएगा।
मैथ Reasonging का भी आपको नोट्स मिल जाएगा, जो सिर्फ आप प्रैक्टिस कीजिए, क्वेश्चन को देखिए, आंसर के साथ आपको मिल जाएगा। देखिए इसका जानते हैं, क्लोरोप्लास्ट जो होता है इनमें सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है। क्लोरोप्लास्ट एक पादप कोशिकांग है जिसमें हरित एवं क्लोरोफिल नामक एक प्रोटीन जटिल रासायनिक यौगिक पाया जाता है। एक वर्णक परतों के हरे रंग का कारक इसमें पाया जाता है। नेक्स्ट, कोशिका का शक्ति स्रोत होता है, क्या होता है? कोशिका भित्ति होती है या माइटोकॉन्ड्रिया होता है, और ऑप्शन जान लेते हैं, या फिर आपको राइबोसोम होता है या न्यूक्लियस होता है। ये माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है। कोशिका भित्ति का शक्ति स्रोत जो प्राप्त होता है माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है, शक्ति को स्रोत, पावर हाउस जिसको कहते हैं इंग्लिश में। देखिए माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस भी कहा जाता है। जैसा कि मैंने बताया आपको, एक, एक स्टेप पहले मैं बता देता हूँ ताकि आपको पता हो सके। ये सारी चीज़ें NCERT मैंने कई बार आपको कंप्लीट करवाया है, आप वहाँ पर जाकर उसका लाभ उठा सकते हैं। अगर आपको देखना है कि कैसे, तो या मैं आपको दिखा भी देता हूँ। एक सेकेंड का टाइम हमें दीजिएगा, मैं आपको सारे प्लेलिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। एक सेकेंड, यहाँ पर देखिएगा प्लेलिस्ट आप यहाँ इसका देख सकते हैं। NCERT 6 हिस्ट्री का है, या फिर आपका पूरा NCERT आपका यहाँ पर है, साइंस का क्लास 6 का है। आपको TRE 1 और TRE 2 के दौरान मैंने काफ़ी लोगों को पढ़ाया है। स्टेट के लिए है, बिहार स्टेट के लिए देख सकते हैं। साइंस क्लास 6 से लेकर के 10 तक का सारा साइंस पढ़ा हुआ, उसको आप लाभ उठा सकते हैं। चलिए सीधे क्वेश्चन पर चलते हैं, टाइम ना वेस्ट करते हैं। भ्रूण किस में मिलता है? भ्रूण आपका बीज में प्राप्त होता है, ठीक है। भ्रूण जो होता है पौधों में भ्रूण बीज में मिलता है। अंकुरण प्रक्रिया के फलस्वरूप भ्रूण जो होता है बीज से बाहर निकलता है अंकुरित होकर के। अंकुरित आप किसको कहते हैं? जैसे आप चने को आप देखे होंगे, अंकुरित करने के बाद कुछ बाद उसके बाद निकलना, उसको निकलना शुरू होता है, उसको ही अंकुरित कहते हैं। कुछ दिनों के बाद जब उसमें जल की आवश्यकता होती है और वायुमंडल की आवश्यकता होती है, हवा की। निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिजैविक औषधि है? प्रतिजैविक औषधि किसको कहते हैं, या फिर देख सकते हैं क्लोरोरैम्फिलियोन्स एक प्रतिजैविक एंटीबायोटिक औषधि है जिसका उपयोग बैक्टीरियल इंजेक्शन्स के उपचार में किया जाता है। अल्फा साइमिन्स एक प्रकार का सल्फोनामाइड प्रतिजैविक होता है, सल्फोडाइमिक्स एंटीबायोटिक है जो कि जीवाणुरोधी एंटी एजेंट होता है, यानी कि एंटीबैक्टीरियल एजेंट के रूप में कार्य करता है। इसका प्रयोग इस प्रकार का प्रश्न के लिए एक से अधिक विकल्प सही रहेगा, ठीक है, इसके एक से अधिक विकल्प सही रहेगा। नेक्स्ट है टाइफाइड एंड कोलेरा विशिष्ट उदाहरण है, किसका है? तो जल जन रोगों के लिए टाइफाइड जो होता है जल से होने वाला, ये संक्रामक रोग नहीं है बल्कि ये वायु जनन भी नहीं है, तो जल से जन रोगों के लिए टाइफाइड एंड कोलेरा है जल जन यानी जल से होने वाला रोग है। रोगों के उदाहरण है टाइफाइड रोगों का कारण सल्मोनेला टाइफी है और कोलेरा का कारण है विब्रियो कोलेरी नामक जीवाणु होता है। पीने के पानी के उचित उपचार द्वारा इन्हें फैलने से रोका जा सकता है, यानी जो पीते हैं हम पानी जो यूज करते हैं उसको साफ होना चाहिए, स्वच्छ होना चाहिए। डिस्टिल वाटर पीजिए या फिर आपको फिल्टर करके इसको पीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके समकक्ष है, मनुष्य में अल्फा टॉक्सिन खाद्य विषाक्त द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ये आपका यकृत होता है, ठीक है, यकृत फैलता है यानी लीवर। देख सकते हैं यकृत लीवर एक मुख्य पाच्य ग्रंथि होता है, डाइजेस्टिव ग्लैंड होता है, जो कि खाद्य विषाक्त यानी अफेक्ट्स टॉक्सिन को द्वारा प्रभावित हो जाती है। यानी अल्फा टॉक्सिन, अल्फा टॉक्सिन नामक जहरीले पदार्थ कुछ कवक जैसे एल एस्परजिन्स, पेनिसिलिन्स की कुछ प्रजातियां उत्पन्न कर भोजन को विषाक्त कर देती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके समकक्ष है, मनुष्य के शरीर के किस अंग में लिम्फोसाइट का निर्माण होता है? लिम्फोसाइट आपका उपयोग होता है मनुष्य के शरीर में तितली यानी प्लीहा, थाइमस ग्रंथि, अस्थिमज्जा जिसको बोन मैरो कहते हैं आदि में लिम्फोसाइट का निर्माण होता है, लिम्फोसाइट का निर्माण होता है। और लिम्फोसाइट एक प्रकार की श्वेत रक्त कणिका यानी डब्ल्यू बी सी के होता है। इसमें लिम्फोसाइट जो प्राप्त होता है इसी के कारण कैंसर भी होता है, इसकी कमी के कारण। डब्ल्यू बी सी थी जो कि गश्ती सेना की भांति समस्त शरीर में घूमती रहती है और सुरक्षा तंत्र के भा-, सारे भागों के बीच सामंजस्य स्थापित करता है। और ये जिसका डब्ल्यू बी सी स्ट्रॉन्ग रहता है तो वो एंटीबॉडी का काम करता है, यानी आपके शरीर में कोई भी विकार ना आए इसका भी काम करता है। तो इसमें आपका सटीक आंसर ई माना जाएगा, एक से अधिक, ठीक है। यकृत, तिल्ली, अग्नाशय, ये सभी जगह फैला रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑन्कोजीन संबंधित है आपका कर्क रोग से संबंधित है, कैंसर से ऑन्कोजीन जिसको कहते हैं कर्क रोग से संबंधित है, ठीक है, यहाँ पर है कर्क रोग से संबंधित है। ऑन्कोजीन एक असामान्य जीन है जो कि कैंसर यानी कर्क रोग जिसको कहते हैं के उत्तरदायी होता है। सर्वप्रथम इसकी पहचान जो की थी एस आर सी के रूप में की गई थी और वर्ष 1970 में खोजा गया। यह घटक मुर्गियों में कैंसर वायरस का घटक है जिसे रॉस का स्कोरमा वायरस कहते हैं। रॉस स्कोरमा वायरस का नाम दिया गया था। तो सर्वप्रथम कब पाया गया था? तो 1970 में यह घटक पाया गया था, मुर्गियों में पाया गया था, ठीक है, मुर्गियों में कैंसर वायरस घटक पाया गया था जिसको रॉस स्कोरमा वायरस का नाम दिया गया था। तो ऑन्कोजीन संबंधित है, कर्क रोग से संबंधित है, ठीक है, कर्क रोग मतलब कैंसर। आगे का नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्टी नाइन सॉरी फोर्टी नाइन, रक्त कैंसर जिसको कहते हैं ल्यूकेमिया डब्ल्यू बी सी के में आता है और यानी वाइट ब्लड सेल में की रोकथाम में प्रयोग किया जाने वाला रेडियो समस्थानिक कितना है? तो इसमें रेडियो समस्थानिक जो उपयोग किया जाता है आयोडीन इसमें किया जाता है। Radio phosphorus P thirty two, radio phosphorus P thirty two और कोबाल्ट सिक्सटी टू दोनों का उपयोग होता है। तो इसमें एक से अधिक इसका सही जवाब होगा का उपयोग किया जाता है। एक प्रकार का कैंसर है कि इलाज के लिए जाना जाता है। तो रेडियो फास्फोरस थर्टी टू और कोबाल्ट सिक्सटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्टी नंबर क्वेश्चन, तीव्रता और प्रतियुक्ता के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा कर्क यानी कि कैंसर रोग उत्पन्न कर सकता है और इसका उपचार भी किया उपचार भी करता है। क्वेश्चन फिर से समझिएगा, तीव्रता एवं प्रतियोगिता के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा कर्क रोग उत्पन्न कर सकता है और उसका उपचार भी कर सकता है करता है। तंबाकू हो गया, अल्कोहल हो गया, या फिर आपके ऑप्शन है आयरन आयनीय विकिरण हो गया या पराबैंगनी किरणें हो गया। इन सारे किरणों चीज़ों से तो आपका कैंसर होता है, जिसके जैसे कि आपका एग्जांपल दिया हुआ तंबाकू से भी होता है, अल्कोहल से भी होता है, लेकिन आपका क्वेश्चन को क्या पूछा है उसको संरक्षित करना है, तो आयनिक विकिरणों से उसको संरक्षित किया जाता है। तो पराबैंगनी किरणों के कारण भी कई बार इम्फेक्ट पड़ता है, जिसे आपने कई बार आपने अल्ट्रासाउंड या ज़्यादा करवाया है, ये सारा से भी आपका कर्क रोग यानी कैंसर फैलने की चांसेज होता है। ये आपका सटीक आंसर है आयनिक विकिरण जिसको कहते हैं। आयनिक विकिरण वह एक कारक है जो कि कर्क रोग उत्पन्न कर सकता है, उपचार भी में भी प्रयुक्त होता है, यानी दोनों के लिए उपयोग होता है। एक तो आपका ये इसके कारण आयनिक जो होता है विकिरण जिसको कहते हैं, इस विकिरण रेडिएशन के कारण आपका कर्क रोग भी उत्पन्न और इसके कारण इसको ठीक भी किया जा सकता है। विकिरण चिकित्सा में कैंसर के कोशिका और संकुचित गांठ को नष्ट करने के लिए आयनीकरण यानी कि रेडिएशन विकिरण का उपयोग किया जाता है। अनुसंधानों को इससे स्पष्ट हो गया कि निम्न और मध्यम विकिरण एक्सपोजर से कैंसर नहीं होता है, लेकिन लंबे समय तक विकिरणों के प्रयोग का कैंसर हो सकता है। ये तुरंत नहीं होगा, मतलब कुछ समय के बाद इसका प्रभाव पड़ सकता है। नेक्स्ट है 51 नंबर क्वेश्चन आपके समकक्ष है, सहज प्रणाली का प्रतिवर्धन निम्नलिखित में से कौन सा है? तो आपका ये है प्रणाली का स्वपोषी क्रिया होती है। सहज प्रणाली का प्रतिवर्धन निम्नलिखित में कौन सा है? तो सहज प्रणाली का स्वपोष प्रणाली का स्वपोषी प्रक्रिया है। सहज प्रणाली मुख्य तंत्रिका प्रणाली का एक भाग है। यह सहज प्रकारों को नियंत्रित करता है। सहज प्रणाली को विकास के प्रणाली को स्वपोषी प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके समकक्ष 52 नंबर, शरीर का तापक्रम नियंत्रित करता है तो कौन सा करता है? हाइपोथैलेमस को नियंत्रित करता है, थैलेमस नहीं करता है, सेरेब्रम आपका ये नहीं करता है, मेडुला भी नहीं करता है। तो हाइपोथैलेमस जो है उस शरीर के तापक्रम यानी टेम्परेचर को नियंत्रित करता है। देख सकते हैं मनुष्य मानव शरीर का तापक्रम सामान्यतः 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट है में होता है। अगर आप इसको डिग्री सेंटीग्रेड में करेंगे तो कितना आएगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा, 37 पॉइंट आता है समथिंग। मानव शरीर के तापक्रम के स्थिर बना, बने रहने का कारण शरीर में तापक्रम नियंत्रण की एक यांत्रिक जैविक प्रणाली का कार्य करना है। मस्तिष्क का हाइपोथैलेमस भाग इस प्रक्रिया को नियंत्रित करता है, नियंत्रित करता है। हाइपोथैलेमस भाग किसका भाग है? तो मस्तिष्क का भाग है, ठीक है, मस्तिष्क का भाग है और इसको नियंत्रित करने का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके समकक्ष है, शरीर का तापक्रम तापमान नियंत्रित करता है। सेम क्वेश्चन को रिपीट किया गया है, देखिए 2019 में भी ये रिपीट किया गया, इससे पहले आपका क्वेश्चन था 2018 में। तो रिपीटेड क्वेश्चन आते हैं, 20 से 30 परसेंट ऐसे फ्री का मार्क्स मिलेगा जो आप इसको देख कर जाते हैं या पढ़ के जाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिर लैंगिक जनन से अनुवांशिकता विचरण कैसे होता है, ये कैसे होता है? तो ऑप्शंस आपके हैं जीन के सम्मिश्रण वेल्डिंग से, क्रोमोसोम्स में बदलाव में, जीन के मिश्रण यानी रफ सफलिंग से, या फिर उपयुक्त में सभी। तो इन सारे चारों कारणों के कारण ही आपके जीन क्या होते हैं, जीन के सम्मिश्रण, क्रोमोसोम में बदलाव और जीन के मिश्रण प्रयुक्त तीनों से ही लैंगिक जनन के अनुवांशिकता अनुवांशिक विचरण होता है, जिसको डीएनए कहते हैं। अनुवांशिक जैसे आपका बच्चे का रंग आप पर जाएगा, आपके जैसे आंख मिलेगा, चेहरा मिलेगा, त्वचा मिलेगी और व्यवहार मिलेगा। नेक्स्ट है डीएनए का वो किसके अंतर्पात से बनाया जाता है? तो डीएनए जो होता है ऑर्थोकॉर्न ऑर्थोकॉर्नवर्न ने सर्वप्रथम डीएनए को अंतःपात बनाया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपके समकक्ष 56 नंबर क्वेश्चन, आप देखिए बताइए इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है पार्किंसंस बीमारी उपचार के विकास के लिए किसको नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो आपको आर्विड कार्लसन को दिया गया था। पार्किंसन बीमारी के उपचार के लिए, उपचार के विकास के लिए किसको नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो आर्विड कार्लसन को। पार्किंसन बीमारी के उपचार के लिए विकास के लिए Swedish neuro scientist Arvid Carlsson को वर्ष 2000 के फिजियोलॉजी और मेडिसिन के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्होंने खोजा कि डोपामाइन मस्तिष्क में एक महत्वपूर्ण न्यूरोट्रांसमीटर और पार्किंसन रोग के द्वारा और मस्तिष्क के बेसल गैंग्लियों में डोपामाइन उत्पन्न करने वाला तंत्रिका कोशिका का क्षय होने लगता है। शरीर में कंपनी यानी ट्रेमर, अकड़न, रिजिड और क्षति किसंस का कारण बनता है। इसके शोध से यह ज्ञात हो, वो ज्ञात हुआ कि पार्किंसन रोग मस्तिष्क के कुछ भाग में डोपामाइन की कमी के कारण और इसके लिए एक कारगर औषधि होता है एल डोपा विकसित किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताते हैं, 57 नंबर क्वेश्चन है, कौन सा दिन डायबिटीज दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो डायबिटीज दिवस चौदह नवंबर को मनाया जाता है। देखिए क्वेश्चन कितना सटीक बनाया गया, चौदह नवंबर, चौदह शायद आपको याद भी होगा, लेकिन नवंबर याद नहीं तो आप क्वेश्चन को गलत कर लीजिएगा। और ये इस समय क्वेश्चन पीटी में पूछा गया था। विश्व मधुमेह दिवस आपको चौदह नवंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सबसे छोटा जीव जो स्वयं विकास एवं प्रजनन करने में समर्थ है उसको कहते हैं माइकोप्लाज्मा कहते हैं, ठीक है, माइकोप्लाज्मा के नाम से जानते हैं। चलिए इस वीडियो को यहीं पर वाइंड अप करते हैं। नेक्स्ट कंटेंट हम जब लाएंगे तो रिमेनिंग पार्ट रहेगा, उसमें हम कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। पूरा आपका फिजिक्स कंप्लीट करा दिया गया है, केमिस्ट्री भी कंप्लीट करा दिया गया, बायोलॉजी का एक पार्ट बचेगा, लगभग आधे एक घंटे में कंप्लीट हो जाएगा, पचास क्वेश्चन। उसके बाद आपका हिस्ट्री कंप्लीट हो चुका है, पॉलिटी आधा किया गया है, ज्योग्राफी मैंने स्टार्ट कर दिया, इकोनॉमिक्स एक दिन में कंप्लीट हो जाएगा, बहुत कम क्वेश्चन इसमें इकोनॉमिक्स में। तो सारे कंटेंट आपका पूरा घटना चक्र आपका सारे सब्जेक्ट का लगभग हो जाएगा कुछ दिनों में, एक दो दिन में आपका पूरा हिस्ट्री हो जाएगा, पॉलिटी हो गया, ज्योग्राफी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया। फिर।